नमस्कार दोस्तों दोस्तों लेमन ग्रास एक जड़ी बूटी है जिसका वैज्ञानिक नाम सिम्बेपोगोन साइट्रेटस है। इसमें मौजूद नींबू की सुगंध के कारण इसका व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है और ये एक बारहमासी घास है जो कि भारत और एशिया के उष्णकटिबंधीय क्षेत्र यानी कि ट्रॉपिकल रीजन्स में उगाया जाता है। इसके व्यंजनों में उपयोग के अलावा लेमन ग्रास में औषधीय लाभ भी पाए जाते हैं और इसके एंटीबैक्टीरियल, एंटी कवक और एंटीबायोटिक गुणों के कारण व्यापक रूप से इसका उपयोग किया जाता है। जीनस सिम्बेपोगोन में इस घास की पचपन प्रजाति शामिल है, जिनमें से दो को लेमन ग्रास कहा जाता है। ये वेस्ट इंडियन लेमन ग्रास या सिम्बेपोगोन साइट्रेटस है, जो कि व्यंजनों में उपयोग और ईस्ट इंडियन लेमन ग्रास या सिम्बेपोगोन फ्लक्सुओसस का इस्तेमाल विभिन्न उत्पादों के निर्माण में किया जाता है। तो दोस्तों, बात की जाए लेमन ग्रास के फ़ायदों के बारे में तो लेमन ग्रास आवश्यक विटामिन जैसे कि vitamin A, vitamin B one, vitamin B two, vitamin B three, vitamin B five और विटामिन बी सिक्स, फोलेट और विटामिन सी का स्रोत है। इसमें potassium, calcium, magnesium, phosphorus, manganese, तांबा, जस्ता और लोहा जैसे आवश्यक खनिज भी पाए जाते हैं, जो कि मानव शरीर के स्वस्थ कार्यों के लिए आवश्यक है। यह कोई हानिकारक कोलेस्ट्रॉल या वसा प्रदान नहीं करता है। तो बात की जाए इसके लाभों की, तो सबसे पहला लाभ होता है कोलेस्ट्रॉल के लिए। दोस्तों, लेमन ग्रास में एंटी हाइपरलिपिडेमिक और एंटी हाइपर कोलेस्ट्रोलेमिक गुण होते हैं, जो कि स्वस्थ कोलेस्ट्रॉल के स्तर को सामान्य रखने में मदद करते हैं। स्टडी से पता चला है कि लेमन ग्रास के नियमित सेवन से ट्राइग्लिसराइड के स्वस्थ स्तर को सामान्य रखने में मदद मिलती है और शरीर में ये एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को कम करने में महत्वपूर्ण है। इससे रक्त वाहिकाओं में लिपिड के संचय को रोकने में मदद मिलती है और धमनियों के रक्त के अबाधित प्रवाह को बढ़ावा मिलता है और विभिन्न दिल संबंधी विकार जैसे कि एथेरोस्क्लेरोसिस को ये रोकता है। साथ ही साथ दोस्तों, ये कैंसर से बचाव करने में गुणकारी है। शरीर की स्वस्थ सामान्य कोशिकाओं को प्रभावित किए बिना विभिन्न प्रकार के कैंसर के उपचार के लिए लेमन ग्रास बहुत ही प्रभावी है। लेमन ग्रास के एंटी कैंसर गुण त्वचा के कैंसर की रोकथाम में बहुत ही लाभकारी होते हैं। स्टडी से पता चला है कि लेमन ग्रास में मौजूद एक विशिष्ट घटक सिट्रल प्रारंभिक चरणों के दौरान लीवर कैंसर कोशिकाओं के विकास में बाधा डालता है और कैंसर कोशिकाओं के उत्पादन को रोकता है। साथ ही साथ दोस्तों, ये खराब पेट के इलाज के लिए भी लाभकारी है। स्टडी से पता चला है कि लेमन ग्रास आवश्यक तेल में एंटी माइक्रोबियल और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जो कि हेलिकोबैक्टर पाइलोरी और एस्चेरिचिया कोलाई जैसे विभिन्न रोगजनकों के कारण होने वाले इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करते हैं। ये गैस्ट्रिक अल्सर जैसे जठरांत्र संबंधी विकारों की रोकथाम में फ़ायदेमंद है और आंतों के कार्य को उत्तेजित करने में मदद करता है और साथ ही साथ पाचन में भी सुधार करता है। लेमन ग्रास के सूजन को कम करने वाले गुण कब्ज, अल्सरेटिव कोलाइटिस, दस्त, मतली और पेट में दर्द के उपचार के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, लेमन ग्रास अनिद्रा के लिए भी उपयोगी है। मांसपेशियों और तंत्रिकाओं को शांत करने में लेमन ग्रास बहुत ही मददगार है। इससे नींद को बेहतर करने में मदद मिलती है। रिसर्च के अनुसार लेमन ग्रास चाय में शामक और हिप्नोटिक गुण होते हैं, जो कि नींद की अवधि और गुणवत्ता बढ़ाने में मदद करते हैं।
साथ ही साथ दोस्तों, ये आपको अस्थमा से भी बचाता है। खांसी और सर्दी के इलाज में इसके प्रभावों के लिए आयुर्वेदिक चिकित्सा में लेमन ग्रास का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। अन्य लाभकारी घटकों के साथ साथ इसमें विटामिन सी भी होता है, जो कि बंद नाक, फ्लू और ब्रोंकियल अस्थमा जैसे अन्य श्वसन विकारों से राहत प्रदान करती है। साथ ही साथ दोस्तों, बुखार कम करने के लिए भी लेमन ग्रास का इस्तेमाल किया जाता है। लेमन ग्रास एक बुखार वाले घास के रूप में भी जाना जाता है, क्योंकि इससे बुखार को कम करने में मदद मिलती है। लेमन ग्रास के एंटीपायरेटिक और डायफोरेटिक प्रभाव का प्रयोग आमतौर पर आयुर्वेदिक चिकित्सा में बुखार का इलाज करने के लिए किया जाता है। साथ ही साथ दोस्तों, लेमन ग्रास आपको इन्फेक्शन से भी बचाता है। लेमन ग्रास एक एंटीसेप्टिक के रूप में काम करता है और इसके एंटीबायोटिक और एंटीफंगल गुणों की वजह से ये दाद, फफोले, खुजली और मूत्रपथ के इन्फेक्शन जैसे इन्फेक्शनों के इलाज में प्रभावी है। स्टडी से पता चला है कि लेमन ग्रास रोगाणुओं के विकास में बाधा के द्वारा खमीर इन्फेक्शन जैसे त्वचा संबंधी इन्फेक्शनों के लिए बहुत ही लाभकारी होता है। साथ ही साथ दोस्तों, ये सिरदर्द के लिए भी फ़ायदेमंद है। इसके एनाल्जेसिक गुणों के कारण लेमन ग्रास सिरदर्द और माइग्रेन की वजह से होने वाले दर्द और परेशानी को कम करने में मदद करता है और इसमें मौजूद फाइटोन्यूट्रिएंट्स रक्त परिसंचरण में सुधार करते हैं और मांसपेशियों की ऐंठन, मोच और पीठ दर्द से राहत में मदद करते हैं और ये खेल के घावों के इलाज में भी बहुत ही लाभकारी है। साथ ही साथ दोस्तों, लेमन ग्रास के औषधीय गुण तनाव का इलाज करने में लाभकारी है। लेमन ग्रास एक शांतिदायक दवा है और तंत्रिका तंत्र के लिए एक बहुत ही बढ़िया टॉनिक है। ये मन को उत्तेजित करता है और घबराहट, चक्कर, अल्जाइमर रोग और पार्किंसंस रोग जैसे विभिन्न न्यूरोनल विकारों से मुकाबला करने में मदद करता है। ये चिकित्सकीय स्नान में प्रयोग किया जाता है, जो कि तंत्रिकाओं को शांत करने में सहायता करते हैं और तनाव के कारण चिंता और थकान के लक्षणों को कम करने में सहायता करते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, लेमन ग्रास जो है ये डायबिटीज़ के लिए भी फ़ायदेमंद है। टाइप टू डायबिटीज़ के इलाज में लेमन ग्रास बहुत ही लाभकारी साबित हुआ है। स्टडी से पता चला है कि इसमें मौजूद सिट्रल इंसुलिन का इष्टतम स्तर बनाए रखता है और शरीर में ग्लूकोज की सहिष्णुता में मदद करता है। साथ ही साथ दोस्तों, लेमन ग्रास जो है ये प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत रखने में लाभकारी है। लेमन ग्रास पाचन, श्वसन, उत्सर्जन और तंत्रिका तंत्र सहित शरीर की महत्वपूर्ण प्रणालियों को पुनर्स्थापित करने में मदद करता है और ये पोषक तत्वों के बेहतर अवशोषण में सहायता करता है और शरीर की प्रतिरक्षा तंत्र को मजबूत करता है। साथ ही साथ दोस्तों, ये त्वचा के लिए भी फ़ायदेमंद है। लेमन ग्रास को त्वचा टॉनिक के रूप में उपयोगी पाया गया है। इसके एस्ट्रिंजेंट और एंटीसेप्टिक गुणों के कारण ये तेलीय या मुहासे वाली त्वचा के लिए एक प्रभावी उपाय है। ये त्वचा के टिश्यूज़ को मजबूत करने और छिद्रों को टोन करने में मदद करता है। लेमन ग्रास उत्पादों का उपयोग करते समय देखभाल की जानी चाहिए। इनका उपयोग किसी अन्य प्रोडक्ट के साथ मिक्स करके उपयोग करना चाहिए, क्योंकि कुछ मामलों में त्वचीय जलन हो सकती है।
साथ ही साथ दोस्तों, लेमन ग्रास का प्रयोग एरोमाथेरेपी में भी किया जाता है। लेमन ग्रास में आवश्यक तेल जैसे नायरोल, सिट्रोनेलोल और मिथाइल जैसे फायदेमंद तत्व होते हैं जो कि एंटी फंगल, कीटनाशक और एंटीसेप्टिक गुणों वाले होते हैं। लेमन ग्रास तेल का उपयोग एरोमाथेरेपी में व्यापक रूप से किया जाता है और इसकी चिकित्सकीय प्रभावों के कारण शरीर को ये फ्रेश रखने में मदद मिलती है। लेमन ग्रास ऑयल का शीतलन प्रभाव गर्म मौसम के दौरान शरीर के लिए फ़ायदेमंद होता है और इस तेल में प्राकृतिक एस्ट्रिंजेंट और टोनिंग गुण होते हैं जो कि रक्त परिसंचरण को उत्तेजित करने में और त्वचीय टिश्यूज़ को टोन करने में सहायता करते हैं। ये सुस्त त्वचा को मजबूत करने में भी मदद करता है। साथ ही साथ दोस्तों, ये वज़न कम करने के लिए भी लाभकारी है। लेमन ग्रास में सिट्रल होता है जो कि मोटापे का मुकाबला करने में प्रभावी साबित हुआ है। ये पेट की वसा के संचय को रोकता है और संग्रहित ऊर्जा के उपयोग को बढ़ावा देता है जो कि वज़न बढ़ने को रोकने में मदद करता है। ये चयापचय को स्वस्थ रखने में सहायता करता है और शरीर में फैटी एसिड के ऑक्सीकरण को बढ़ाता है। साथ ही साथ दोस्तों, शरीर की बदबू को दूर करने के उपाय के रूप में भी लेमन ग्रास का उपयोग किया जाता है। लेमन ग्रास का उपयोग इसके सफाई और जीवाणुरोधी गुणों के कारण दुर्गंध के निर्माण में किया जाता है, जो कि शरीर की बदबू से मुकाबला करने और फंगल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन को रोकने में मदद करते हैं। ये दर्द और बदबूदार पैरों को साफ करने के लिए पैरों के स्नान में भी मिलाया जा सकता है। साथ ही साथ दोस्तों, लेमन ग्रास एक कीट निवारक भी है। लेमन ग्रास को एक प्राकृतिक कीट निवारक के रूप में प्रयोग किया जाता है और जो मलेरिया, डेंगू और लाइम रोग जैसे कीट संबंधी रोगों को रोकने में मदद करता है। लेमन ग्रास एक एंटी मलेरियल और एंटी प्रोटोजोन गुणों के लिए भी जाना जाता है। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि लेमन ग्रास के नुकसान क्या होते हैं। तो दोस्तों, कुछ लोगों को लेमन ग्रास से एलर्जी हो सकती है, जैसे कि सीने में दर्द, गले में सूजन, त्वचा पर खुजली। साथ ही साथ इसका सेवन रक्त के ग्लूकोज के स्तर को कम कर सकता है। हाई ब्लड प्रेशर वाले लोगों को भी इसका उपयोग नहीं करना चाहिए और लिवर और किडनी विकारों से पीड़ित रोगियों को भी लेमन ग्रास तेल के उपयोग से पहले अपने डॉक्टर से सलाह करनी चाहिए। तो दोस्तों, आज की इस video में बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ज़रूर क्लिक कर लें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thanks for your time.